हेलो नमस्कार, मैं Dr. Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। JNU में एमए हिंदी साहित्य की प्रवेश परीक्षा की तैयारी कैसे करें, उसके अंतर्गत हम आज एक Practice set लेकर आप सभी के सामने उपस्थित हैं। और इसका मुख्य कारण ये है कि हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित मैंने कई वीडियोज अपलोड की है, जिसमें कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल कृत हिंदी साहित्य का इतिहास सही दृष्टिकोण से कैसे पढ़ें, उसकी एक सीरीज ही मैंने बनाई थी। और दूसरा पॉइंट था कि हिंदी साहित्य का इतिहास ऑब्जेक्टिव तौर पर और परीक्षा के दृष्टिकोण से क्विक रिवीजन कैसे करें, तो इन दोनों चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने हिंदी साहित्य के इतिहास पर काफ़ी चर्चा किया है। इसके अलावा काव्यशास्त्र, भाषा विज्ञान और जो सामान्य हिंदी का पोर्शन होता है उस पर भी कई वीडियो लेक्चर मैंने बनाए हैं, जो कि आपके आगामी प्रवेश परीक्षा की दृष्टिकोण से काफ़ी लाभदायक साबित हो सकते हैं। इसलिए समय निकालकर ज़रूर उन लेक्चर्स को आप देखिए। आज हम प्रैक्टिस के तौर पर हिंदी साहित्य इतिहास लेखन की परंपरा टॉपिक से शुरुआत कर रहे हैं, जिसमें कि हम कुल 50 प्रश्नों को हल करेंगे और ये देखने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से प्रवेश परीक्षा में प्रश्न पूछे जा सकते हैं और हमारी तैयारी कैसे पूरी हो सकती है। ठीक है, तो हम उसी क्रम में अब आगे बढ़ रहे हैं, जिसमें कि मैं पहले सवाल पर विचार कर रहा हूँ। पहला सवाल है कि हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का प्रथम प्रयास किस भाषा में किया गया? ऑप्शन दिया है जर्मन भाषा, दूसरा फ्रेंच भाषा, तीसरा हिंदी भाषा, चौथा अंग्रेजी भाषा। तो जब आप हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़े होंगे तो सबसे पहले आपको बताया गया होगा कि हिंदी साहित्य का इतिहास हिंदी में नहीं लिखा गया, बल्कि एक विदेशी भाषा में लिखा गया था, जो कि फ्रेंच भाषा भाषा है। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? फ्रेंच होगा। ठीक है, गार्सा दत्तासी ने इस्तवार द लालित एंदुई हिंदुस्तानी नाम से सन अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा। बाद में अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में उसका दूसरा खंड प्रकाशित हुआ। तो इस तरीके से गार्सा दत्तासी जो कि उर्दू के लेखक थे, उन्होंने फ्रेंच भाषा, उर्दू के प्रोफेसर थे, उन्होंने फ्रेंच भाषा में हिंदी साहित्य का इतिहास लिखना शुरू किया। तो इसका जो सही आंसर है वो है फ्रेंच। दूसरा प्रश्न है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपना इतिहास ग्रंथ किस पद्धति पर लिखा है? तो इसको लेकर भी मैंने इतिहास लेखन की पद्धतियों पर विचार किया है, तो उस वीडियो लेक्चर को आप जरूर देखिए। इसमें ऑप्शंस जो दिया गया है, विधेयवादी पद्धति, वैज्ञानिक पद्धति, समाजशास्त्री पद्धति, वर्णकार वर्णक्रमानुसारी पद्धति। तो जो इसमें सही आंसर है वो है विधेयवादी पद्धति।
साहित्य इतिहास लेखन में विधेयवादी पद्धति का सर्वप्रथम प्रयोग मदाम तेन को जाता है, मैडम मदाम तेन को, जिन्होंने कि विधेयवादी पद्धति को अपनाया था। और आचार्य रामचंद्र चंद्र शुक्ल का इतिहास जो कि सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। पहले यह हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में प्रकाशित हुआ, बाद में हिंदी साहित्य का विकास के नाम से प्रकाशित हुआ, अंत में जाकर हिंदी साहित्य का इतिहास नाम से इसका काशी नागरिक प्रचारणी सभा से प्रकाशन हुआ था। तो ये जो मैंने एक्सप्लेन किया है इसमें से भी बहुत सारे प्रश्न आपके आ सकते हैं, इनको आप जब भी नोट्स बनाइए तो लिखते जाइए। क्वेश्चन नंबर तीन, तज़किरा ई सुअराई हिंदी नामक ग्रंथ के रचनाकार कौन है? आप देखेंगे ये प्रश्न अमूमन बहुत कम पूछा जाता है, लेकिन जब भी पूछा जाए तो आपका प्रश्न उत्तर गलत नहीं होना चाहिए। तो इसमें ऑप्शन दिया है George Grierson, Garcin de Tassy, doctor Manmohan Singh, doctor Maulvi Karimuddin. तो एक तो इसका सही उत्तर देने के लिए है कि जो शीर्षक है वो उर्दू में दिया गया है, तो अनुमान लगा सकते हैं इसमें कि जो भी लेखक है उर्दू का वो मौलवी करीमुद्दीन ने तज़किरा ई शुअराई हिंदी नाम से हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा था। ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार, हिंदी साहित्य के प्रथम इतिहास ग्रंथ इस्तवार दलालित्युत्तर ऐंदुई हिंदुस्तानी के लेखक कौन है? इसके पहले मैंने चर्चा कर लिया है। ऑप्शन देख लेते हैं, Garcin de Tassy, George Grierson, Addison Greaves, A F E K E. तो इसका जो सही आंसर होगा गार्सद तासी। अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में प्रथम खंड आया था, फिर दूसरा खंड अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में, इसका अगला तीसरा खंड भी आया था अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी के आसपास में आया था, तो इसको ध्यान में रखिए। और इसमें जो दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन दिखाई दे रहा है जॉर्ज ग्रियर्सन का, इन्होंने सर्वप्रथम हिंदी साहित्य इतिहास में काल विभाजन किया था। ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है, हो सकता है आगे प्रैक्टिस के रूप में भी आए, तो इसको भी ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर पाँच, रामचंद्र चंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास कब प्रकाशित हुआ? इस पर हमने पहले ही डिस्कशन कर लिया है, फिर भी एक प्रश्न आ गया है, आंसर देखते हैं। ऑप्शन अठारह सौ उनतीस ईस्वी, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी, उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी, उन्नीस सौ उनतीस विक्रम संवत। तो जैसा आप जानते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जितना भी अपने इतिहास में तथ्यों को लिया है, खासतौर से जो वर्ष हैं उनको विक्रम संवत में लिया है। तो ऑप्शंस फंसाने के लिए देखिए कैसे दिया गया है इसमें। पहला ऑप्शन अठारह सौ उनतीस दिया गया है, दूसरा उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी दिया गया है, तीसरा उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी दिया गया है, चौथा उन्नीस सौ उनतीस विक्रम संवत दिया गया है। तो जो सही आंसर है ये दो है, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी। ठीक है, में हिंदी साहित्य का इतिहास प्रकाशित हुआ था, जो कि चार कालखंडों में था। और ये पहले हिंदी शब्द सागर की भूमिका नाम से प्रकाशित हुआ, फिर इसके बाद हिंदी साहित्य का विकास नाम से प्रकाशित हुआ था, फिर हिंदी साहित्य का इतिहास हुआ। ठीक है, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का इतिहास दृष्टिकोण जब आप मेरे प्लेलिस्ट में से खोज कर देखेंगे और सुनेंगे तो आपको और भी मेरी बात क्लियर हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर छः, मिश्र बंधुओं ने मिश्र बंधु विनोद ग्रंथ में कितने कवियों का विवरण दिया है? ठीक है, मिश्र बंधुओं ने मिश्र बंधु विनोद इनकी रचना है, 1913 में इसका प्रकाशन हुआ था और इसमें कुल कितने कवियों के बारे में चर्चा की गई है तो उस पर देख लेते हैं। ऑप्शन दिया गया है ए चार हज़ार पाँच सौ, बी चार हज़ार, सी एक हज़ार, डी मतलब जो फोर्थ है वो पाँच हज़ार। तो इसका जो सही आंसर है लगभग पाँच हज़ार कवियों को एक जगह इकट्ठा किया था मिश्र बंधुओं ने। अब सवाल उठता है कि ये मिश्र बंधुओं में कौन-कौन मिश्र बंधु शामिल हैं, तो पहला जो नाम आता है उसमें गणेश बिहारी, श्याम बिहारी, सुखदेव बिहारी। इसको आप इजी तैयार करने के लिए जी एस एस लिख सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सात, जनता की चित्रवृत्ति का संचित प्रतिबिंब साहित्य है, ये पंक्ति किसकी है? बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है, परीक्षा में आने के संभावना बहुत ज़्यादा है इसके। किसकी पंक्ति है? ऑप्शन दिया आचार्य शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, बालकृष्ण भट्ट, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इसका जो सही आंसर होगा वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जब इतिहास पढ़ेंगे तो उन्होंने साहित्य का इतिहास को परिभाषित करते हुए बताने की कोशिश किया है पहले कि साहित्य क्या है और साहित्य का इतिहास क्या है, तो उसी क्रम में इसका उन्होंने जिक्र किया है। ठीक, क्वेश्चन नंबर आठ, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास। आप देख रहे हैं बुक का कितना बड़ा नाम है, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास के लेखक हैं। ऑप्शन दिया नलिन विलोचन शर्मा, रमाशंकर शुक्ल, रामकुमार वर्मा, रामविलास शर्मा। तो आप देख रहे हैं कि ऑप्शंस में थोड़ा सा भी इधर उधर आप भटके तो आपका आंसर गलत भी हो सकता है। रामकुमार वर्मा, रामविलास शर्मा। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है रामकुमार वर्मा ने सन 1936 ईस्वी में हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास लिखा था। और ध्यान देने वाली बात है कि रामकुमार वर्मा ने हिंदी साहित्य का इतिहास जो लिखा वो केवल भक्ति काल तक ही सीमित रह गया था और इनका जो सबसे ज़्यादा श्रेय है इन्होंने संत काव्य और ज्ञानाश्रयी शाखा, संत काव्य इन्होंने निर्गुण जो शाखा के कवि थे उनको नाम दिया था। तो कई बार सवाल पूछे जाते हैं। और रामकुमार वर्मा ने जो आदिकाल का नामकरण करते हुए इसे चारण काल कहा था। ठीक है, तो इसको भी ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर नौ, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल या वीरगाथा काल की अवधि क्या मानी है? अब आप देख रहे हैं आदिकाल के समय अवधि के बारे में यहाँ पर चर्चा की जा रही है और ऑप्शंस दिया गया है सन 1000 से 1400 ईस्वी, संवत 1050 से 1375 ईस्वी और संवत 750 से 1350 विक्रम संवत, चौथा संवत 1000 से 1375 विक्रम संवत। तो जब पढ़ेंगे वीरगाथा काल का जो समय रहा है, ऑप्शन इसमें बी सही होगा, 1050 से 1375 विक्रम संवत। और जब इसको आप विक्रम संवत से ईस्वी में कन्वर्ट करेंगे तो सत्तावन घटाना होगा तो ईस्वी आपका आ जाएगा। तो जब कई बार आप हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ेंगे तो उसमें कई जगह नौ सौ तिरानवे ईस्वी दे देता है, तो इसको भी ध्यान में रखने की ज़रूरत है। और इधर दे देगा आपका तेरह सौ अट्ठारह ईस्वी। ठीक है, अभी थोड़ा सा मैं लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, मेरी बात आप लोगों तक पहुँच जा रही होगी, आप इसको अपने से नोट कर लीजिए। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस पे। क्वेश्चन नंबर दस है कि साहित्य इतिहास लेखन के समय साहित्य के अंतर्गत निम्नलिखित को किया जाना चाहिए। क्या किया जाना चाहिए? ऑप्शंस दिया हुआ है धार्मिक साहित्य, रस साहित्य और ज्ञानात्मक साहित्य, लोक साहित्य, आध्यात्मिक साहित्य। थोड़ा सा ये जो प्रश्न है ये थोड़ा सा समझने की मांग करता है, तो ध्यान में रखिए, ऑप्शंस को अच्छे से पढ़िए और फिर सोच विचार कर लगाइए। अच्छा, कई बार जब हम एग्जाम देने जाते हैं आप देखेंगे जो ऑप्शन बहुत लंबा चौड़ा होता है वही अक्सर सही भी हो जाता है। तो इसमें जो सही ऑप्शन है कि साहित्य इतिहास लेखन जब आप करेंगे तो साहित्य के अंतर्गत किसको किसको शामिल करेंगे, रस साहित्य को और ज्ञानात्मक साहित्य को, दोनों को शामिल करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हिंदी साहित्य के बृहद इतिहास लेखन में अग्रणी संस्था कौन है? ये ऑप्शन दिया गया है कि जब हिंदी साहित्य का इतिहास लेखन किया जा रहा था कि बृहद इतिहास लेखन में अग्रणी संस्था कौन सा है। आप जानते हैं कि हिंदी साहित्य के बृहद इतिहास पर लेखन चल रहा है। आ, इसका जो लेखन है कुल सोलह खंडों में हो रहा है। ये भी कई बार एग्जाम पूछा में पूछा जाता है, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, कई किताबों में अठारह लिखा हुआ है, कई किताबों में सोलह लिखा हुआ है। तो आज आज कन्फ्यूजन में मत रहिए, ये सोलह खंडों में छप रहा है जिसमें कि साहित्य के विभिन्न पक्षों को ध्यान में रखा गया है और उसके अलग-अलग लेखक हैं, कई लोग मिलकर इसको लिख रहे हैं। तो ये पूछ रहा है कि कौन लिख रहा है इसको, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका आ, नागरिक प्रचारणी सभा। ठीक है, अगला सवाल है, the modern vernacular literature of Hindustan नामक इतिहास ग्रंथ के लेखक कौन है? ये भी काफ़ी लंबा चौड़ा प्रश्न है और इसमें लेखक का नाम पूछ रहा है। ऑप्शन दिया Garcia Datasi, Grierson, F E K Nalin Mohan Sanyal, ये सब ऑप्शंस में दिया गया है। तो ग्रियर्सन इसका सही आंसर होगा। ग्रियर्सन ने the modern vernacular literature of Hindustan नाम से इतिहास ग्रंथ लिखा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह, सच्चे अर्थों में हिंदी का पहला इतिहास ग्रंथ कौन सा है? सच्चे अर्थों में हिंदी का पहला इतिहास ग्रंथ कौन सा है? इसका जो सही जवाब है वो इसमें ऑप्शन दिया है मिश्र बंधु विनोद, हिंदी साहित्य का इतिहास शुक्लकृत, the modern vernacular literature of Hindustan, Bhaktamal. तो इसका जो सही आंसर दिया गया है वो आपका सही मायने में पहला, the modern vernacular literature of Hindustan. ठीक, और वैज्ञानिक तरीके से पूछेगा तो उत्तर हो जाएगा आपका हिंदी साहित्य का इतिहास आचार्य रामचंद्र शुक्लकृत। क्वेश्चन नंबर चौदह, मैं इस्लाम के महत्व को भूल नहीं रहा हूँ, लेकिन जोर देकर कहना चाहता हूँ कि अगर इस्लाम न आया होता तो भी इस साहित्य का बारह आना, यहाँ पर थोड़ा सा गलत लिख दिया है, बाहर आना लिख दिया है, बारह आना वैसा ही होता जैसा आज है। ठीक, ये कथन किसका है? बहुत ही फेमस कथन है और परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखिए। ऑप्शन दिया ए आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, दो रामचंद्र शुक्ल, तीन नलिन विलोचन शर्मा, चार विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा था कि अगर इस्लाम न आया होता तो भी हिंदी जो इस साहित्य का बारह आना है वैसा कि वैसा ही होता जैसा कि आज है। ठीक, तो इस कथन को आप याद रखिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि मिश्र बंधु विनोद के प्रथम तीन भाग कब प्रकाशित हुए? ऑप्शन दिया सन अठारह सौ तेरह ईस्वी, उन्नीस सौ तीस ईस्वी, उन्नीस सौ चौदह ईस्वी, उन्नीस सौ तेरह ईस्वी। एकदम फैक्चुअल सवाल है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में। कुल चार कालखंडों में बटा हुआ था। पहला तीन जो भाग आए वो उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में आए थे और जो चौथा खंड आया था सन उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी के आसपास में आया था। तो इस तरीके से प्रश्नों को याद रखिए। अगला जो प्रश्न है, स्केच ऑफ हिंदी लिटरेचर के लेखक कौन है? स्केच ऑफ हिंदी लिटरेचर के लेखक कौन है? ऑप्शंस पादरी Addison Greaves, George Grierson, Garcia Tasi, James Tod. तो इसका जो सही आंसर है वो है पादरी एडिसन ग्रीव्स। ये सब सवाल कभी-कभी पूछे जाते हैं तो इनको थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, आचार्य शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास किस पुस्तक की भूमिका के रूप में लिखा गया था? ठीक है, ये प्रश्न देख रहे हैं आप कि घूम के दोबारा आ गया है कि जो आचार्य शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास किस पुस्तक की भूमिका के रूप में लिखा गया था। ऑप्शन दिया है नागरिक प्रचारणी पत्रिका, हिंदू साहित्य का इतिहास, हिंदी शब्द सागर, हिंदी भाषा का विकास, विकास, हिंदी भाषा का विकास। तो इसका जो सही आंसर होगा वो तीन होगा कि हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में पहले इसका प्रकाशन हुआ था। ठीक है, जिसकी चर्चा मैं पहले ही कर लिया था, अब आपको बात समझ में आ रही होगी। क्वेश्चन नंबर अठारह, हिंदी साहित्य की भूमिका किसकी रचना है? तो ऑप्शन दिया हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर नगेंद्र, रामकुमार वर्मा, नंदुलारे वाजपेयी। तो जो इसका सही जवाब है वो है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य का उद्भव एवं विकास नाम से तीन किताबें लिखी हैं जो कि इतिहास लेखन के अंतर्गत आती हैं। ठीक, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास के लेखक कौन है? Options A Vishwanath Tripathi, Ramchandra Shukla, Hazari Prasad Dwivedi, Ramswaroop Chaturvedi. तो आप देखेंगे वर्तमान में जो ये किताब है हिंदी साहित्य का सरल इतिहास के नाम से जानी जा रही है, लेकिन जब आप एन सी ई आर टी की किताब पढ़ेंगे तो उसमें इसको हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास के नाम से जाना जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है विश्वनाथ त्रिपाठी। ठीक, क्वेश्चन नंबर बीस, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास किसकी कृति है? आप देख रहे हैं ऑप्शंस पूछा गया हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास। अभी तक हम ये पढ़ रहे थे कि हिंदी साहित्य का इतिहास क्या है, अब हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास नाम से कृति आई है, जिसमें ऑप्शंस दिया है हजारी प्रसाद द्विवेदी, बच्चन सिंह, रामचंद्र शुक्ल, महावीर प्रसाद द्विवेदी। जिसका जो सही आंसर है बच्चन सिंह, जिन्होंने कि उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास लिखा था और अपने भूमिका में इन्होंने लिखा है कि भले कोई कितना भी इतिहास लिख ले, लेकिन जब तक आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास से नहीं टकराएगा इतिहास पूरा नहीं हो पाएगा। कहने का मतलब यही है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो इतिहास लिखा है वही वैज्ञानिक तरीके का इतिहास है। बाद में सारे लोगों ने आ, अपने हिसाब से लिखने की कोशिश की, लेकिन थोड़ा उसका उन्होंने नकल जरूर किया है। तो बच्चन सिंह को याद रखिए, कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है परीक्षाओं में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, रचनाओं को रचनाकार के साथ सुमेलित कीजिए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखने की ज़रूरत है और हो सकता है कि परीक्षा में इस तरीके के सवाल कुछ ज़्यादा पूछे जाएँ। तो पहला ऑप्शन है हिंदी साहित्य का अतीत, हिंदी काव्यधारा, हिंदी साहित्य की कहानी, आधुनिक साहित्य। तो आप देख रहे हैं कि ये चार प्रश्न इसमें दिए गए हैं वैकल्पिक तौर पे और इधर मिलान करना है। तो आपके एक यही एक प्रश्न नहीं तैयार हो रहा, बल्कि चार प्रश्न आपके तैयार हो रहे हैं। तो हिंदी साहित्य का इतिहास नाम से जो किताब लिखी गई है वो विश्वनाथ प्रसाद मिश्र की किताब, ठीक है। हिंदी काव्यधारा राहुल सांकृत्यायन की किताब है, ठीक। हिंदी साहित्य की कहानी ये प्रभाकर माचवे की कहानी किताब है। आधुनिक साहित्य नंदुलारे वाजपेयी की, ठीक है। तो इस तरीके से आपने देखा चारों किताबों के राइटर कौन है और उनसे आप परिचित हो गए। आप देख रहे हैं आपके लिए ये नई किताब हो गई, प्रभाकर माचवे, हिंदी साहित्य की कहानी। आप कमेंट्स कर कर बताइए कि प्रभाकर माचवे तार सप्तक में किस सप्तक के कवि हैं, इसका आंसर आप बताइए, ठीक है। और ये मिलान करने के बाद जो इसका सही आंसर आ रहा है वो आपका तीसरा आंसर है, नीचे दिया गया था मिलान करने के लिए, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस। हिंदी साहित्य के इतिहास लेखकों में काल क्रमानु का क्रमानुसार कवियों का वर्गीकरण सर्वप्रथम किसने किया था? मैंने चर्चा कर लिया था इस पर कि सर्वप्रथम काल विभाजन किया था। ऑप्शन दिया हुआ है जॉर्ज ग्रियर्सन, गार्सद तासी, शिव सिंह सेंगर, आचार्य शुक्ल। तो इसका जो सही आंसर होगा जॉर्ज ग्रियर्सन, ठीक है। ये प्रश्न पूछा भी गया है नेट में, तो इसको आप प्रैक्टिस के तौर पर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस, आचार्य शुक्ल ने हिंदी साहित्य का इतिहास के अंतर्गत शिव सिंह सेंगर एवं ग्रियर्सन के इतिहास ग्रंथों के लिए किस शब्द का प्रयोग किया है? बहुत ही हाई लेवल का सवाल है, लेकिन आप जानते हैं कि परीक्षा बहुत ही कॉम्पिटेटिव हो गई है, तो किसी भी सवाल को आप छोड़कर नहीं आगे बढ़ सकते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में लिखा हुआ है शिव सिंह सेंगर और ग्रियर्सन की किताबों के बारे में कि किस टाइप की किताबें हैं। उन्होंने कहा ये वृत्त संग्रह है। आप किताब एक बार दोबारा खोलकर देखिएगा। ऑप्शन हम देख लेते हैं, वार्ता साहित्य, इतिहास संग्रह, वृत्त संग्रह, कवि संग्रह, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा, उन्होंने कहा कि अब तक के जो भी इतिहास लिखे गए हैं खासतौर से शिव सिंह सेंगर और ग्रियर्सन के, वो वृत्त संग्रह है, ठीक है। इतिहास के ग्रंथ उनको नहीं माना है, लेकिन बाद में चलकर मिश्र बंधुओं को उन्होंने अपना आधार बनाया। आगे देखते हैं चौबीस, क्वेश्चन नंबर चौबीस, हिंदी का संत काव्य पूर्ववर्ती सिद्धों एवं नाथपंथियों के साहित्य का सहज विकसित रूप किस विद्वान ने माना है? तो इसका ऑप्शन दिया है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी, ग्रियर्सन, हजारी प्रसाद द्विवेदी, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो आंसर है हजारी प्रसाद द्विवेदी। एक बार फिर से प्रश्न देख लेते हैं, हिंदी का संत काव्य पूर्ववर्ती सिद्ध एवं नाथपंथियों के साहित्य का सहज विकसित रूप है। आप देखेंगे नाथपंथियों से संबंधित हजारी प्रसाद द्विवेदी की एक पुस्तक भी है, उसको आप थोड़ा सा क्लियर कर लीजिएगा और अपने दिमाग में रखिएगा, हो सकता है कि परीक्षाओं में पूछा जाए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी को हिंदी साहित्य के प्रथम उत्थान को आदिकाल नाम देने की प्रेरणा किससे मिली है? जो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल नाम दिया है वो प्रेरणा उन्होंने कहाँ से पाई? ऑप्शंस में चार चीज़ों का विकल्प दिया गया है। पहला है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, दूसरा है ग्रियर्सन, तीसरा मिश्र बंधुओं, चौथा स्वयं से। तो इसका जो सही ऑप्शंस होगा वो है कहाँ से उनको मिला है इसका प्रेरणा वो है मिश्र बंधुओं से। ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी अपने इतिहास में वीरगाथा काल के साथ साथ आदिकाल नाम कई बार प्रयुक्त किया है, लेकिन उन्होंने रासो ग्रंथों के आधार पर उसको वीरगाथा काल कह दिया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 26, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथों में सर्वाधिक विवादास्पद कालखंड कौन सा रहा है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथों में सर्वाधिक विवादास्पद काल कौन सा रहा है? ऑप्शन दिया भक्तिकाल, गद्यकाल, आदिकाल और रीतिकाल। तो इसका जो सही जवाब होगा, आप जानते हैं कि आदिकाल के नामकरण को लेकर काफ़ी चर्चाएं रही हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसे आदिकाल कहा, रामचंद्र शुक्ल ने इसे वीरगाथा काल कहा, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने इसे वीजवपन काल कहा, रामकुमार वर्मा ने चारण काल कहा, ग्रियर्सन ने भी चारण काल कहा, राहुल सांकृत्यायन ने इसे सिद्ध सामंत काल कहा। ठीक है, तो इस तरीके से अलग अलग विद्वानों ने इसे अलग अलग नाम दिया है, इसीलिए ये कालखंड ज़्यादा विवादित रहा है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है कि रामकुमार वर्मा ने अपने आलोचनात्मक इतिहास में किस कालखंड तक विवेचन प्रस्तुत किया है? तो इसके बारे में मैं पहले ही वीडियो में बता दिया था, जब पहला दूसरा सवाल हल कर रहे थे हम लोग तभी मैंने चर्चा कर दिया था। फिर भी ऑप्शन देखते हैं, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और गद्यकाल। तो इसका जो सही आंसर है वो भक्तिकाल। उसमें भी उन्होंने निर्गुण शाखा के जो कवि हैं उनको संत कवि कहा। ये भी कई बार सवाल पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, Asiatic Society of Bengal, Asiatic Society of Bengal पत्रिका के विशेषांक के रूप में किस ग्रंथ की रचना हुई थी? ठीक है, ऑप्शन दिया हिंदी साहित्य का इतिहास, Mishra Bandhu Vinod, the modern vernacular literature of Hindustan, Tashi का इतिहास। ठीक, तो तासी का इतिहास लिखा है तो ये तासी का व्यक्तिगत इतिहास नहीं बल्कि उनकी जो पुस्तक है उसका उसका नाम यहाँ पर होना चाहिए, लेकिन विकल्प तो विकल्प होता है। इसका जो सही आंसर है वो अट्ठाईस का तीस, तीसरा आंसर होगा, the modern vernacular literature of Hindustan नाम से जो इतिहास लिखा गया था, जिसके राइटर ग्रियर्सन थे। ठीक है, और इसका जो प्रकाशन हुआ था सन अट्ठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ था, तो इसको भी ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर उनतीस, उत्तर अपभ्रंश को पुराने हिंदी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि संज्ञा किसने दी? ऑप्शन ए चंद्र एक चंद्रधर शर्मा गुलेरी, भोला शंकर व्यास, रामचंद्र शुक्ल, भोलानाथ तिवारी। तो इसका जो सही उत्तर है वो है आपका चंद्रधर शर्मा गुलेरी। ये वही चंद्रधर शर्मा गुलेरी हैं जिन्होंने कि सन 1915 ईस्वी में उसने कहा था कहानी लिखकर अपने को अमर कर लिया, और कछुआ धर्म, ठीक है, नाम से एक निबंध भी इनका काफ़ी फेमस है, तो वही है जिन्होंने कि उत्तर अपभ्रंश को पुरानी हिंदी कहा था। क्वेश्चन नंबर तीस, जैन कवि पुष्पदंत पूर्व में किस संप्रदाय के अनुयायी थे? अब ये जो किताब हिंदी साहित्य का इतिहास बहुत ही सीरियसली पढ़ा रहेगा, गंभीरता से पढ़े पढ़ा रहेगा, वही ऐसे प्रश्नों को हल कर लेगा। तो प्रैक्टिस कराने का मेरा यही लक्ष्य है कि आप प्रश्नों को देखिए, फिर हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़िए, फिर उसके अनुसार आप अपने को मानसिक रूप से तैयार करिए, ताकि आपका दिमाग तुरंत रीड करना शुरू कर दे कि ये जो चीज़ हम पढ़ रहे हैं किस तरीके से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इसमें ऑप्शन दिया है एक वैष्णव, दो श्री संप्रदाय, शाक्त वल्लभ संप्रदाय। तो आप देख रहे हैं कि ये तीनों जो संप्रदाय हैं ये भक्ति काल से संबंधित है, वैष्णव, श्री संप्रदाय, वल्लभ संप्रदाय। और इसमें जो सही ऑप्शन होगा वो होगा शाक्त संप्रदाय से। तो ध्यान रखिए पुष्पदंत, कई आलोचकों ने इनको हिंदी का प्रथम कवि भी माना है, ठीक है। इनकी रचनाओं को आप ध्यान में रखिए। खैर इस प्रश्न में आपको ध्यान में रखना है कि ये किस संप्रदाय के अनुयायी थे, किससे जुड़े हुए थे। क्वेश्चन नंबर इकतीस, हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास। इसके पहले आपने देखा होगा यहाँ पर एक आलोचनात्मक इतिहास लिखा था, लेकिन यहाँ पर विवेचनात्मक इतिहास लिखने वाले विद्वान कौन से हैं? ऑप्शन दिया सूर्यकांत शास्त्री, उदय नारायण तिवारी, नलिन विलोचन शर्मा, शिव कुमार शर्मा। तो इसमें जो सही आंसर है ये सूर्यकांत शास्त्री, ठीक है। सूर्यकांत शास्त्री ने आ, हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास लिखा है। ध्यान में रखिए कि अगर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला दे दिया होता तो और कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाता, लेकिन अभी ऑप्शंस वाला इसमें ध्यान नहीं दिया है। हो सकता है कि जब मैं खुद अपना Practice set बनाऊं, आप लोगों का जब टेस्ट सीरीज चलाऊं तो उसमें इस तरीके के थोड़ा कठिन ऑप्शन दिए जा सकते हैं। फिलहाल इसका जो सही आंसर है सूर्यकांत शास्त्री है, इसको ध्यान में रखिए, ठीक। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, हजारी प्रसाद द्विवेदी रचित इतिहास ग्रंथ कौन सा नहीं है? आप देख रहे हैं कि कौन सा नहीं है इसमें पूछा जा रहा है। ऑप्शन दिया हिंदी साहित्य की भूमिका है, हिंदी साहित्य का आदिकाल है, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास है, हिंदी भाषा का विकास ये नहीं है। तो यही आंसर इसका क्या होगा, सही होगा। इसको श्याम सुंदर दास ने लिखा हुआ था, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि गार्सा तासी के इस्तवार दलाल लित्तर एंदुई हिंदुस्तानी ग्रंथ का हिंदुई साहित्य का इतिहास नाम से अनुवाद किसने किया था? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है और परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। तो एमए के छात्र को और जो भी आगे इसकी तैयारी कर रहे हैं उन प्रतियोगी छात्रों को ध्यान में रखने की जरूरत है। ऑप्शन दिया डॉक्टर किशोरी लाल गुप्त, परशुराम चतुर्वेदी, डॉक्टर लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय, नंदुलारे वाजपेयी। तो इसका जो सही आंसर है वो है डॉक्टर लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने तासी के इतिहास का हिंदी में अनुवाद किया था। आप अपने मन में ये बैठा लीजिए कि जो गार्सा तासी ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा था उसका अनुवाद किया था हिंदुई साहित्य का इतिहास करके लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने। और इसके अलावा लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय को आप देखेंगे तो इन्होंने आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास भी लिखा है और फोर्ट विलियम कॉलेज के ऊपर भी इन्होंने कुछ काम किया है, तो इसको भी आप अपने दिमाग में रख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस, राहुल सांकृत्यायन का लेख हिंदी के प्राचीन कवि और उनकी कविता। आप ध्यान दीजिए, राहुल सांकृत्यायन का लेख पुस्तक नहीं है, ये लेख है, हिंदी के प्राचीन कवि और उनकी कविता सन 1933 ईस्वी में किस पत्रिका में छपा था? तो ऑप्शन दिया गंगा पत्रिका, प्रभा पत्रिका, मर्यादा पत्रिका, सरस्वती पत्रिका। तो जो इसका सही आंसर है वो है गंगा पत्रिका। गंगा पत्रिका का नाम आप लोगों ने बहुत कम सुना होगा। जब आप देखेंगे, जिस मैंने पत्रिकाओं को लेकर काफ़ी तीन चार सीरीज बनाया हुआ है वीडियो लेक्चर के रूप में, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावादीन युग, छायावादोत्तर, समकालीन, इस तरीके से। तो सारी पत्रिकाएं जो इस ऑप्शन में है, प्रभा, मर्यादा, सरस्वती, इन पर चर्चा हुई है, गंगा पत्रिका पर नहीं हुई है। ये पत्रिका केवल इसी से ज़्यादा जुड़ी हुई है कि जो हिंदी के प्राचीन कवि और उनकी कविता 1933 में प्रकाशित हुई थी और उसके जो लेखक थे राहुल सांकृत्यायन, गंगा पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। इतना ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, आचार्य शुक्ल के इतिहास ग्रंथ के विषय में कौन सा कथन सत्य नहीं है? आप देख रहे हैं सत्य नहीं है। युग की परिस्थितियों को महत्व देना, कवियों के जीवन चरित्र के स्थान पर साहित्यिक महत्व, काव्य धाराओं और युगों की साहित्यिक प्रवृत्तियों का उल्लेख, साहित्यिक प्रवृत्तियों के निर्माण में परंपरा का महत्व। तो कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा चार, साहित्यिक प्रवृत्तियों के निर्माण परंपरा का महत्व। ठीक है, तो ये थोड़ा सा एमए के स्तर पर थोड़ा हार्ड प्रश्न है, फिर भी आपको जानकारी रखनी जरूरी है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, किस विद्वान ने हिंदी साहित्य का आरंभ भक्ति काल से माना है? किस विद्वान ने हिंदी साहित्य का आरंभ भक्ति काल से माना है? Option Hazari Prasad Dwivedi, Ramchandra Shukla, doctor Nagendra, doctor Ramkumar Verma. तो इसका जो आंसर है वो पहला आंसर है, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने यह माना है कि वास्तविक रूप से अगर हिंदी साहित्य का इतिहास आरंभ माना जाए तो भक्ति काल से माना जा सकता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, यह हिंदी साहित्य की नींव का वह प्रस्तर है जिस पर आचार्य शुक्ल ने अपने सुप्रसिद्ध इतिहास का भव्य भवन निर्मित किया है। कथन किससे संबंधित है? शुक्ल जी के बारे में कथन है और किसने कहा है? तो ऑप्शन दिया आचार्य शुक्ल के इतिहास से है, गार्सिया तासी के इतिहास से है, ग्रियर्सन के इतिहास से है, या फिर हरिऔध के इतिहास से है। तो इसका जो सही जवाब है वो है ग्रियर्सन के इतिहास के बारे में लिखा गया है। ठीक है, कि ग्रियर्सन के इतिहास यह हिंदी साहित्य की नींव का वो प्रस्तर है शुक्ल ने अपने सुप्रसिद्ध इतिहास का भव्य भवन निर्मित किया। तो ध्यान देने वाली बात है कि जो हिंदी साहित्य इतिहास लेखन की परंपरा रही है, पहले के जो इतिहास लेखक रहे हैं उन्होंने मैटर को जुटाया, इसके बाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने उसे वैज्ञानिक तरीके से सिस्टमेटिक ढंग से कंप्लीट किया। तो उसी के संदर्भ में सवाल पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, हिंदी में किस भारतीय द्वारा लिखा गया पहला इतिहास है? यह कथन मिश्र बंधुओं विनोद के संदर्भ में किसका है? हिंदी में किसी भारतीय द्वारा लिखा गया पहला इतिहास है। मिश्र बंधुओं के बारे में किसी आलोचक का है ना, तो उसके बारे में सवाल पूछा गया है। ऑप्शन दिया किशोरी लाल गुप्त, लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, सुमन राजे। तो सुमन राजे इसका सही जवाब है। सुमन राजे के अनुसार हिंदी में किसी भारतीय द्वारा लिखा गया पहला इतिहास ग्रंथ मिश्र बंधु विनोद है, जिसके राइटर मिश्र बंधु हैं, जिसमें कि तीनों भाई गणेश, सुखदेव और श्याम बिहारी हैं। ठीक है, तो ये मिश्र बंधु इन्हीं को कहा जाता है। सुमन राजे जिन्होंने कि हिंदी साहित्य का आधा इतिहास लिखा है, सन 2003 में प्रकाशन हुआ था, उनका ये कथन है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिए। सुमन राजे पहली महिला इतिहासकार मानी जा सकते हैं हिंदी में लिखने वाली, हिंदी साहित्य का आता आधा इतिहास। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, इतिहास शुक्ल जी ने जुटाया है जगाया नहीं, शुक्ल जी से संबंधित यह कथन किसका है? इतिहास शुक्ल जी ने जुटाया है जगाया नहीं, कथन काफ़ी इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो किसने कहा है? ऑप्शन दिया जैनेन्द्र, नामवर सिंह, नंदुलारे वाजपेयी, रामविलास शर्मा। तो इसका जो सही जवाब है जैनेन्द्र ने कहा था कि इतिहास शुक्ल जी ने जुटाया है जगाया नहीं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चालीस, इतिहास लेखन की विधेयवादी पद्धति के आविष्कर्ता कौन थे? तो शुरुआत में ही मैंने इनका जिक्र कर दिया था। इसका जो सही जवाब है वो है तेन, मादाम तेन इनको कहा जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इकतालीस, पूरे भक्तिकाल को चार भागों में बांटकर उसे सर्वप्रथम शुद्ध दार्शनिक एवं धार्मिक आधार पर सर्वप्रथम प्रतिष्ठित करने वाले विद्वान कौन है? तो इसका जो ऑप्शन दिया मिश्र बंधु, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामकुमार वर्मा। तो इसका जो सही जवाब होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ज्ञानाश्रयी शाखा, प्रेमाश्रयी शाखा, राम भक्ति शाखा, कृष्ण भक्ति शाखा, इस तरीके से उन्होंने उसका विभाजन किया है। क्वेश्चन नंबर बयालीस, हिंदी भाषा और साहित्य का विकास सन 1930 ईस्वी में इस ग्रंथ के लेखक कौन है? ऑप्शन दिया है चतुरसेन शास्त्री, अज्ञेय, उदय नारायण तिवारी, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। तो ऑप्शंस में जो सही उत्तर होगा वो होगा हरिऔध। इसके अलावा उदय नारायण तिवारी की भी किताब बहुत ही फेमस है, हिंदी भाषा का उद्भव एवं विकास करके, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है इसको। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखें इंपॉर्टेंट में। लेकिन जो इसका सही आंसर है वो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, जिन्होंने कि सन 1914 ईस्वी में प्रिय प्रवास नाम से खड़ी बोली में पहला महाकाव्य लिखा था। इसके अलावा उनकी ढेर सारी रचनाएं हैं। द्विवेदी युगीन एक प्रमुख कवि रहे हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, इतिहास लेखन एवं विश्लेषण की प्रति पारस्परिक भारतीय दृष्टिकोण कैसा रहा है? ऑप्शन दिया वस्तुपरक, आदर्शमूलक, आध्यात्मिक, विश्लेषणात्मक, तर्कमूलक। इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आदर्शमूलक और आध्यात्मिक रहा है।
क्वेश्चन नंबर चौवालीस, इतिहास लेखन के संदर्भ में यह उक्ति किसकी है? केवल अतीत ही वर्तमान को प्रभावित नहीं करता। बहुत ही इंपॉर्टेंट उक्ति के बारे में मैं चर्चा कर रहा हूँ। प्रभावित नहीं करता, वर्तमान भी अतीत को प्रभावित करता है। आप देख रहे हैं कि आपको कोई परिचित इसमें नाम नहीं दिखाई पड़ रहा है। Saussure, T S Eliot, Grierson, Lucie Goldman. तो किसने कहा है? इसका जो सही जवाब है वो है टी एस इलियट, जो कि पाश्चात्य काव्यशास्त्र आप पढ़ेंगे तो नई समीक्षा के जनक माने जाते हैं। इन्होंने कई बेहतरीन सिद्धांत दिए हैं, जिसमें कि निर्वैयक्तिकता का सिद्धांत काफ़ी फेमस है, उसको ध्यान में रखिए। परंपरा के सिद्धांत पर भी इन्होंने विचार किया है। तो ये क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, मिश्र बंधुओं में कौन नहीं है? ये कब से मैं बता रहा हूँ कि मिश्र बंधुओं में कौन कौन शामिल है। एक फार्मूला बना लीजिए, अभी मैं प्रयास ही कर रहा हूँ आप लोगों को बताने का। जी डबल एस कौन नहीं है? गणेश बिहारी मिश्र हैं, श्याम बिहारी मिश्र वो भी हैं, सुखदेव बिहारी मिश्र ये भी हैं, कृष्ण बिहारी मिश्र नहीं है। तो इसका आंसर सी सही होगा। और कई बार जब आप परीक्षा देने जाएंगे तो इन्हीं का नाम ही उसमें आता है, कृष्ण बिहारी, जो कि शायद अभी जीवित हैं या फिर अभी समकालीन के ही कवि हैं, तो इनको कंफ्यूज करने के लिए लोगों को रख दिया जाता है। बाकी ये ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर छियालीस, भक्ति आंदोलन को इस्लाम की देन न मानकर दक्षिण के आलवार भक्तों की देन मानने वाले विद्वान हैं। भक्ति आंदोलन को इस्लाम की देन न मानकर दक्षिण के आलवार भक्तों की देन मानना है, कौन माना है? ऑप्शन दिया है हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर रामकुमार वर्मा, मिश्र बंधु। तो जो सही आंसर होगा वो होगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। ठीक है, तो और आलवार भक्त दक्षिण के हैं, इनकी कुल संख्या बारह है। ठीक है, इसको ध्यान में रखिए। जब मैंने क्विक रिवीजन के तहत हिंदी साहित्य के इतिहास पर विचार किया है, उसको उस वीडियोज को ज़रूर आप देखिए ताकि आपका कॉन्सेप्ट और क्लियर हो और जब भी Practice set दिया जाए तो आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न सही करें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, क्वेश्चन नंबर इसमें जो सैंतालीस है कि हिंदी साहित्य का अतीत तथा वांग्मय विमर्श किसने लिखा है? ऑप्शन चतुरसेन शास्त्री, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विश्वनाथ तिवारी, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। आप देख रहे हैं विश्वनाथ करके दो नाम दिया है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो चार होगा। तो दो रचनाओं को इसमें पूछा है, दोनों को नोट कर लीजिए आप। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास। अभी तक तो हिंदी साहित्य का इतिहास हम देख रहे थे, उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में कौन लिखा था? ऑप्शन कृष्ण शंकर शुक्ल, रमाशंकर शुक्ल, रसाल, रसाल इनकी उपनाम है, राम नरेश त्रिपाठी, रामस्वरूप चतुर्वेदी। तो इसका जो सही जवाब है वो श्री कृष्ण शंकर शुक्ल।
आप देख रहे हैं रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा और श्री कृष्ण शंकर शुक्ल को लगा कि अब आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास लिखना चाहिए, तो उन्होंने 1934 में ही लिख दिया। आप देख रहे हैं सन भी देख रहे हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास लेखन के 5 वर्ष बाद ही इन्होंने लिख दिया। क्वेश्चन नंबर 49, नागरी प्रचारणी सभा से प्रकाशित बृहद हिंदी साहित्य जो कि 16 कालखंडों में कितने खंडों में प्रकाशित है? देखिए सवाल पूछा भी गया अभी, कितने खंडों में है? ऑप्शन दिया 16, 15, 20, 18। इसका जो सही ऑप्शन होगा 16। ठीक, कई जगह इसका 18 भी आंसर दिया है जो कि गलत है। क्वेश्चन नंबर 50, नागरी प्रचारणी सभा द्वारा प्रकाशित हिंदी साहित्य का इतिहास भाग जो छठा भाग है रीतिकाल रीतिबद्ध काव्य का संपादन किसने किया है? इसका जो सही आंसर है इसमें डॉक्टर नगेंद्र। और ऑप्शंस को भी आप देख लीजिए, लेकिन ध्यान में रखिए कि जो रीतिकाल से संबंधित ज़्यादातर किताबें नगेंद्र ने ही लिखा है। ठीक है, रीतिकाल की भूमिका नाम से किताब है, तो ये सही ऑप्शन होगा एक। तो इस तरीके से हमने हिंदी साहित्य इतिहास लेखन पर आज प्रैक्टिस किया और मैंने आप लोगों के सामने Practice set प्रस्तुत किया। उम्मीद है कि आप लोगों को काफ़ी इससे लाभ पहुंचेगा। कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए और लगातार जब तक परीक्षा नहीं हो रही है तब तक हम टॉपिक वाइज आपके सामने Practice set लाते रहेंगे और परीक्षा के 10 दिन पहले एक छोटा सा टेस्ट सीरीज भी शुरू करेंगे। जो लोग इच्छुक होंगे आ, उस पर हम सवाल पूछ सकते हैं। और आप लोग अगर ऑनलाइन जुड़ना चाहते हैं, कभी भी लाइव क्लास लेना आप चाहते हैं तो हमें ज़रूर बताइए, समय भी बताइए ताकि उसके आधार पर हम विचार करें। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल से आप लोग जुड़िए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और शेयर कीजिए, अपने मित्रों को बताइए इस चैनल के बारे में, क्योंकि JNU इंट्रेंसेज को लेकर सन 2012 से मैं जुड़ा हुआ हूँ। टेफलाज में पहले इसकी तैयारी हुआ करती थी, किसी ज़माने में जब ऑफलाइन क्लासेज हुआ करती थी तो मैंने कुछ बच्चों को गाइडेंस के तौर पर वहाँ पर पढ़ाया था, उसमें से कई बच्चों का सिलेक्शन भी हुआ। तो इसी उम्मीद से मैं आप लोगों से जुड़ा हूँ कि JNU में पढ़ने वाला जो छात्र है, जिसका सपना है वो पूरा हो। इन्हीं बातों के साथ मैं आज इस लेक्चर को यहीं समाप्त करता हूँ। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, जो टॉपिक रहेगा आदिकाल के Practice set के रूप में। तब तक के लिए नमस्कार।